संतों महात्माओं की बातें तो बहुत इस प्रकार की होती हैं न किसी एक संत को बड़े अपमान भरे शक्त सुनने ही पड़ते हैं कोई संतों के लिए साध्मों के लिए नई बातें नहीं हैं बहुत सुनने पड़ते हैं और उसे कहीं ज्यादा किसने अफमान भरे शब्द कहे गाली की जैसे तो शिश्यों ने बुरा माना गुरु महराज के लिए संद के लिए ऐसे शब्द प्रियोग शोगनी नहीं है प्रतिकिरिया व्यक्थ करनी चाहिए शिश्यों ने तो संद ने रोका उन्हें समझाया कहां बच्चो इस व्यक्ति ने यदि मेरे देह की निंदा की है तो देह सबकी निंदनी यही है कोई नई बात नहीं की हम स्वयम को भी देह की निंदा करनी चाहिए क्यों ये कुकर्ब सारे इसी के माध्यम से होते हैं देभाव बड़ा खराब भाव है अब इद्या कहा जाता है इसे तो बच्चों देह तो निंदनी है और अगर इस व्यक्ति मेरी आत्मा की निंदा की है तो इसकी आत्म में और मेरी आत्मा में कोई अंतर नहीं है वै एक ही है तो बुरा क्यों मान रहे हो संथ ने समझाया महरशिव शिष्ट को शादक्षिनों उनके शिष्ष्चों ने आज कहा तब से महरच इतनी सिद्धियों के मालिक हो इतनी शक्तियों के मालिक हो तब से क्या प्राप्त नहीं है आपको आप अपने अलोचकों को शाप क्यों नहीं दे दे इतने निंदा भरे शब्द अपमान जनक शब्द आपके लिए प्रयोग करते हैं उन्हें शाप दे दे आप में सपर्थ है कि शाप देते ही उनका सत्या नाश हो जाएगा सर्फ नाश हो जाएगा महार्ची विश्ष्ष्ट समझाते हैं नहीं बंदू तब त्याग इवर भक्ती इसलिए नहीं की जाती कि शत्रों का सत्यानाश किया जाए या मिंदुकों का अलोचकों का सत्यानाश किया जाए तब त्याग भक्ती इसलिए नहीं की जाती उपास्ता, साधना इसलिए नहीं की जाती वे तो इसलिए की जाती है कि अग्यानियों के हृदे के अंदर ग्यान का दीपक जला दिया जाए अग्यानियों के हृदे के अंदर ग्यान का दीपक जला दिया जाए और समान में व्यक्तियों के अंदर भक्ति का संचार कर दिया जाए उनके अंदर भक्ति जाग्जित कर दी जाए मैं इन पर कुरुद हो के अपनी की हुई कमाई का सत्यानाश क्यूं करूँ यह कमाई बहुत अनमूल है साधना की कमाई, उपासना की कमाई, बहुत भग्पी की कमाई, यह तब त्याग की कमाई बहुत अनमूल है मैं इन्हें शाप्ति के तो अपनी बुद्धी के अनुसार संसार है ना देलियो सचनू बड़ा मुश्कल है कहना की मुख्य के अन्दर कितनी जिवा हैं संसार के हम तो साधत हैं ना, सो एक प्रयाप्त है हमें अपनी मुख्य अन्दर अनेक जिवाएं नहीं रखे भगवान राम से किसी ने प्रश्ट कर दिया महराज दो नास्षिकाईं दी, दो आँखें, दो कान इस जिवा एक क्यों दी है हसके मुश्कला के कहा शुक्र है एक ही दी है अनेक दीवी होती तो ना जाने इस जिवाएं क्या कर दिया होता है एक ही प्रयाप्त है जिनको गंदी अद्धे हैं दिवियो सुचनू दूसरों के घरों में आग लगानी की इस जिवाने न जाने कितने घरों को जला के तो राख कर दिया आप विश्वास नहीं कर सकोगे लेकर ये सकते हैं जिनकी ये आदत है आगे बढ़ते हैं कटू शब्द एक साधक के लिए साथ चुनू जहर समझेगा अपने लिए प्षि और औरों को प्षि वे एक जहर का शीतिका लगाता है जिनकी वानी में कटता है करवाहट है आप जितना मर्ची रूप को निकलता तो वही है जो भीतर है कितना चुपाऊंगे अंतता वही निकलता है जो आपके भीतर है कडवे बोलने वालों को विशेले बोलने वालों को यह समझ लेना चाहिए कि अंदर विश भरा पड़ा है अंदर कटता भरी पड़ी है लेकन वान का तीर वानी का तो तीर है ऐसा घाओ दिके जाता है पीड़ा दे सब का स्वामजी महराज ने कहा घाओ तो दिखाई नहीं देता पीड़ा भी दिखाई नहीं देती लेकन उसका अनुभव कभी नहीं जाता इस करता से सादक चरू बचना चाहिए आज चर्चा शुरू करते हैं कल जारी रख़े इस चर्चा को बड़ा गहरा रोग अपने अंदर और बड़ी गहरी मार करता है दूसरे के अंदर जाती पहचानी महला की बात करते हैं दूपतिकी महभारत की युद्ध का एक पनमुक कर राजस्य यक ऐसा मंडपनाया पंड़ोनी जहां थल है वहां जल दिखे जहां जल है वहां थल दिखे ऐसा शांदर सब कुछ बनाया मानु व्यक्ति चल रहा है तो उसे लगता है कि जल है लेकन जल है नहीं समान धरते हैं आगे चल के देखता है तो उसे दिखाई देता है कि ये भूमी है लेकन है जल दुरियोधन आ गए है अमंत्रित है आ गए है आपको इसा बातों का पता है शिर्फ याद दिला रहा हूं आपको चलते चलते आगे बढ़ते जा रहे हैं जहां जल नहीं था धरती ही थी अपने कप्ड़े थोड़े से उपर उठा लिए उन्हें जल दिखाई दिया आगे जाके ऐसा ही विप्रीत दिखाई दिया जहां जल था वहां कप्ड़े उठाए नहीं तो भी दुरुपती और भी दोडोशी इस दुरिश को देखके इतना ही कहना अखर है तो अंधे की उलाद ही ना बस अब आप सौरी कहो अब आप अपने शब्द वापस लो अब आप क्षमा मांगो जो घाओ आपने कर दिया समान व्यक्ति तो हस कर दुरियोदन जैसा व्यक्ति तो उसे कभी भूल नहीं पाएगा और उसने भूला नहीं वहीं पर मन में ठान ली महभारत का युद्ध होके रहेगा एक मामूली सी बात ही है ना होना चाहिए लेकर दुरियोदन सादक नहीं है दुरियोदन सादक होता तो ये नुबत शायद ना आती है फिर क्या हो गया गलत तो नहीं कहा उसने तुरुप्ति ने भीम ने गलत नहीं कहा बाप है अन्दा येकर ये सब बातें कहने की तो नहीं होती और कहनी भी चाहिए तो वड़े ढंग से कहनी होती है बेढंगी तो नहीं कहनी चाहिए तो अटक्ष में समय हो गया है कलिस चर्चा को और आगे जारी रखेंगे धन्य बाद